तो वेलकम बैक गाइस आ गए हम एक और न्यू वीडियो लेके और आज हम एक और यूनिक स्मार्ट गैजेट लेकर आए हैं और काफ़ी सारे unique gadgets हम इस चैनल पे देख चुके हैं और मैं कोशिश करता हूं कि कुछ यूनिक सा यूनिक आपको दिखाता रहूं जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि ऐसे कोई gadgets होंगे। और आज मैं आपको दिखाऊंगा एक स्मार्ट गैजेट आपकी कार के लिए और हम बात कर रहे हैं इस वाले गैजेट की और ये है keydroid. और जो keydroid है ये एक स्मार्ट गैजेट है, इसके नाम में ही आपको समझ आ गया कि की है ये। तो येस, ये आपकी नॉर्मल कार की की को स्मार्ट बना देगी। ना आप सोच रहे कि यार कार की की को कैसे स्मार्ट बनाएगी, तो वही देखेंगे हम कैसे ये काम करता है और कैसे इसके फीचर्स। तो जल्दी से करते हैं इसकी unboxing और देखते हैं क्या क्या मिलता है बॉक्स के अंदर पहले। तो ये है इसका बॉक्स और बॉक्स में हम देख सकते हैं सबसे पहले इसकी जो ब्रांडिंग है वो है keydroid और यहाँ पर लिखा है द फ्यूचर ऑफ कीज। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपैटिबल है एप्पल फाइंड माई से। तो येस, ये एक काइंड ऑफ आपकी जो कार है उसको भी आप ट्रैक कर सकते हो इससे। उसके अलावा यहाँ पर आपके पास कुछ फीचर्स भी दिए गए हैं जैसे कि proximity lock, slim form factor, U I H D touch screen, U S B charging का पोर्ट इसके अंदर दिया गया है, प्लस फोन नंबर आप दिखा सकते हो अपनी की पे, सेफ्टी विंडो लॉक भी है जो मैं आगे आपको बताऊंगा कि कैसे काम करता है। और बाकी आपको मिलती है इसके अंदर वन ईयर की वारंटी। तो अब करते हैं बॉक्स को ओपन और देखते हैं हमारे कंटेंट। तो सबसे पहले ऊपर में मिल जाती है ये यूजर गाइड और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसके जो फीचर्स है वो कैसे काम करेंगे। और यहाँ पर आपके पास जो एप्पल फाइंड माई कैसे काम करता है वो भी आप पढ़ सकते हो। और फिर मिल जाती है हमारी ये की इटसेल्फ जिसे हम थोड़ी देर में देखेंगे। और यहाँ पर हमारे पास एक और बॉक्स है और इसके अंदर आपको मिल जाती है इसकी कुछ एक्सेसरीज। और यहाँ पर आपको एक ओबीडी पोर्ट वाला एक कनेक्टर मिलता है जो आपकी अपनी कार में आप लगाओगे और मिलती है एक यूएसबी केबल। तो ये वाली जो की देख रहे हो एक्चुअल में मेरी खुद की की है और इसके एक्चुअल में क्या किया है इन्होंने, जब आप इनको अपनी अब चूज कर लोगे, ऑर्डर कर लोगे तो आपको ये कॉन्टैक्ट करेंगे, आपको की अपनी पुरानी भेजनी पड़ेगी। और इसमें भी दो चार चीजें हैं कि आपकी जो कार है वो कंपैटिबल होनी चाहिए। तो जब मैं बोल रहा हूँ कंपैटिबल कैसे होनी चाहिए, आपकी कार में पुश स्टार्ट बटन होना चाहिए और बाकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, मेन पुश स्टार्ट बटन है। तो ये वाली जो स्मार्ट कीज है आप अपनी कार के लिए चूज कर सकते हो। तो मैंने जो अपनी की इनको दी, इन्होंने इसके कंपोनेंट्स इसमें फिट कर दिया और जब हो गया तो मुझे कॉल आया कि रेडी है की आपकी, तो उन्होंने मुझे भेज दी। और इस की का जो प्राइस है ये वेरी करता है, बहुत सारे मॉडल्स हैं। पर्टिकुलर जो पर्टिकुलर मॉडल है जो हम यहाँ पे देख रहे हैं वो है keydroid Edge और ये जो मॉडल है अराउंड थर्टीन टू फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास आपको मिल जाएगा इसकी वेबसाइट पे। तो कैसे काम करती है स्मार्ट की एक बार देख लेते हैं। तो ये है हमारी स्मार्ट की और ये जो स्मार्ट की है मैं एक्चुअल में कुछ दिनों से यूज भी कर रहा हूँ, मुझे ऑलमोस्ट दो से तीन दिन हो गए यूज करते हुए और ये काफी अच्छे से काम करती है। ये वाला जो फीचर्स है ना, मैंने बहुत ही लग्जरी गाड़ियां होती है ना जो अस्सी नब्बे लाख मतलब महंगी महंगी गाड़ी ऑडी बीएमडब्ल्यू उसमें ये फीचर देखा कि उनकी जो की होती है स्मार्ट होती है। इंडिया में मुझे लगता है कि अभी मिड रेंज या फिर बीस पच्चीस लाख की गाड़ी में भी ये वाला फीचर नहीं मिलता और मैंने ये अपनी इग्निस गाड़ी में लगा लिया है। तो मेरी गाड़ी की जो की है ये भी बहुत अच्छे से स्मार्ट हो गई है। अब कैसे इसके फीचर्स है, कैसे काम करता है, आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके फॉर्म फैक्टर की। जो, जो की है आप देख सकते हो ऐसे कुछ दिख रही है और यहाँ पर आपके पास एक स्क्रीन है। ये जो स्क्रीन है ये 2.2 इंच की स्क्रीन है एंड ये टच स्क्रीन है और कैसे ये काम कर रही है। तो सबसे पहले आप जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर आपके पास बैटरी का परसेंटेज है, टाइम हो गया, आपका डेट होगी और यहाँ लिखा है स्लाइड टू अनलॉक। ऊपर करेंगे आप तो यहाँ पर आपके पास दो लॉक अनलॉक जो होते हैं नॉर्मल वो फीचर आपको दिख रहे हैं। इसके अलावा आपके पास यहाँ पे फिजिकल बटन भी है ये दो साइड में और ये भी अच्छे से काम कर रहे हैं। और ये जो लोगो है यहाँ पे इन्होंने सुजुकी लिखा है, बट आप इसको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उनको अपना एक लोगो भेज सकते हो, अपना नाम भेज सकते हो, कोई भी आपको चीज़ यहाँ पे पर्टिकुलर इमेज चाहिए तो आप यहाँ पे दे सकते हो इसको और अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर सकते हो। और बाकी अगर हम करते हैं स्वाइप लेफ्ट तो यहाँ पर आपके पास बूट ओपन करने का ऑप्शन आ गया। और एक अगेन मेरी गाड़ी में बूट ऑटोमेटिकली ओपन नहीं होता, बट अगर आपकी गाड़ी में बूट ओपन अगर आपकी की से ही हो जाता है तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है, because इसके अंदर क्या होता है, जैसे ही आप अपनी कार के पास आप पहुंचोगे तो वो बूट ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा प्रॉक्सिमिटी सेंसर से। अगेन मैंने जब वो फीचर देखा था काफी अच्छा लगा, बट अनफॉर्चुनेटली वो मेरी कार के साथ सपोर्ट नहीं करता। उसके अलावा जो आपके पास ऑप्शन है वो है ये पी के ई, तो ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर है एक्चुअल में। इसके अंदर एक प्रॉक्सिमिटी डिवाइस भी है। जब आप वो ओबीडी का डिवाइस अपनी गाड़ी में आप लगा लोगे तो क्या होगा, जैसे ही आप अपनी कार के पास जाओगे तो ऑटोमेटिकली आपकी कार अनलॉक हो जाएगी और थोड़ा सा दूर जाते ही कार लॉक हो जाएगी। तो ये proximity sensor like keyless entry तो है ही, बट यहाँ पर आपको कोई बटन भी नहीं प्रेस करना। यूजुअली क्या होता है, हैंडल के ऊपर वो बटन प्रेस करना होता है अगर आपके पास की जेब में है तो वो भी हो सकता है, लेकिन ये प्रॉक्सिमिटी वाला है। और ये वाला जो फीचर है मैंने एक्चुअल में बहुत ही महँगी गाड़ियों में देखा है, बट ये इस की के थ्रू मेरे को भी मिल गया एंड काफी अच्छे से काम कर रहा है, मैं काफी खुश हूँ इससे। उसके अलावा आपके पास यहाँ पर ये लॉक कार विंडो का ऑप्शन भी है। तो ये क्या होगा कि जैसे ही आप अपनी गाड़ी लॉक करोगे और विंडो अगर नीचे है तो ऑटो रोल अप हो जाएंगी वो, जैसे ही आप लॉक करोगे तो विंडो ऊपर हो जाएंगी। बट अगेन मेरी गाड़ी में वो नहीं है, बट यहाँ मुझे पता चला कि एक छोटा सा डिवाइस आता है अराउंड पाँच सौ रुपये का, जिससे मैं भी वो अपनी गाड़ी में लगा सकता हूँ। तो ये ऑप्शन गुड टू हैव है। बट मेरा जो मेन रीजन था इस की को लेने का वो ये कि मेरे को अपनी गाड़ी की जो की थी वो स्मार्ट करनी थी, एंड अगेन प्रॉक्सिमिटी सेंसर मेरे लिए बहुत ही अच्छा एक फीचर मुझे लगा। एंड then यहाँ पर आपके पास एक टेलीफोन का भी ऑप्शन है, यहाँ पर अपना फोन नंबर आप खुद सेट कर सकते हो। तो अभी तो ये रैंडम नंबर है। तो ये वाला जो फीचर है वो तब काम आता है जब अपनी गाड़ी आप वैले में पार्किंग के लिए दे रहे हो और उनको अगर आपको कॉन्टैक्ट करना है तो यहाँ पर आप अपना फोन नंबर डिस्प्ले कर सकते हो। और ये भी मुझे एक फीचर काफी अच्छा लगा। देन ये जो ऑप्शन है स्मार्ट ट्रंक का, जो आपको बता रहा था कि यहाँ से आपके पास जो ट्रंक है प्रॉक्सिमिटी सेंसर से ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप उसकी सेटिंग्स चेक कर सकते हो कि आपको क्लोज हो ओपन हो, तो ये सब चीज़ आप चेक कर सकते हो। एंड देन कुछ सेटिंग्स है, तो यहाँ पे टाइम सेटिंग है, लैंग्वेज सेटिंग है, वर्जन है, सिग्नल है। तो ये जो सिग्नल है एक्चुअल में ये आपके प्रॉक्सिमिटी लेवल को डिफाइन करता है, तो इसको भी हमने वन पे सेट किया हुआ है, इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट ये थ्री पर सेट होता है। तो ये जो की है काफी फ्यूचरिस्टिक सी लग रही है और अगर आप ध्यान से देखो इसका जो बिल्ड क्वालिटी है इसकी वो भी बहुत सही है, मेटल की पूरी फिनिश है। एंड यहाँ पर आप अपना नॉर्मल की चेन लगा सकते हो। इधर फिजिकल बटन्स भी है, तो एक से आप इसकी जो स्क्रीन है इसे ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से बूट ओपन कर सकते हो। एंड यहाँ पर आपके पास नॉर्मल लॉक अनलॉक है ही है। और ऊपर की साइड हमारे पास इसकी एक चार्जिंग का पोर्ट है और ये जो चार्जिंग पोर्ट है ये आप देख सकते हो टाइप सी पोर्ट है। तो चार्जिंग की अगर आप बात करें इसके अंदर 800 सौ एम एच की बैटरी है और ये 10 से 12 दिन इजीली स्क्रीन के साथ ऑन रह सकती है। इजीली आपको बैकअप मिल जाएगा 10 से 12 दिन का, डिपेंड करता है आपके यूजेज पे। लेकिन एक और चीज अच्छी है कि अगर इसमें एक रिजर्व बैटरी भी है, फॉर एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन ऑफ हो गई तो आप सोच रहे कि यार ये की काम की नहीं है, नहीं तो आपका जो नॉर्मल फिजिकल बटन है इस की में जो साइड में वो काम करेंगे और अराउंड 200 दिन वो चल सकते हैं अगर आप इसे चार्ज नहीं भी करोगे तो। स्क्रीन के अलावा ये साइड वाले बटन जो है फंक्शन है वो अच्छे से काम करेंगे। बाकी डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो आप चेक ही कर सकते हो, काफी अच्छी लग रही है ये। एंड डिजाइन के हिसाब से बोलूँ मतलब मेरे जब से मैं की यूज कर रहा हूँ मुझे ऑलमोस्ट पाँच से सात लोगों ने पूछ लिया है, जैसे मैं की अगर कहीं रखता हूँ वो पूछते हैं कि ये क्या चीज़ है, तो वो उम्मीद भी नहीं कर सकते थे कि कोई की भी इसी स्मार्ट हो सकती है और ये ऐसे रेट्रोफिट काइंड ऑफ आप किसी भी की में करा सकते हो।
तो ये काफ़ी मुझे सही लगा और मैं ऐसी कार की चीज़ें ना काफ़ी देखता भी रहता हूँ। तो मुझे जब ये की ऑनलाइन देखी तो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग ये चीज़ लगी और मैंने ऐसी कीज पहले भी देखी है, लेकिन एक इंडियन ब्रांड ऐसी बना रहा था तो मुझे लगा काफ़ी सही है, तो मैंने उनसे कॉन्टैक्ट किया एंड then उन्होंने मुझे काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया कि कैसे ये की काम करेगी, कैसे इसका प्रोसेस है। तो ओवरऑल अगर आप भी ऐसा कोई स्मार्ट फीचर अपनी कार के लिए ढूंढ रहे हो और अगर आपके पास भी कोई बेस मॉडल है या फिर आपकी प्रीमियम मॉडल है बट ये वाली की नहीं है, बहुत सारी महिंद्रा और टाटा की गाड़ियां इंडिया में ऐसे आती है जिनके पास फीचर्स तो बहुत सारे हैं बट उनकी जो की है वो एक बेसिक सी वो टुक टुक वाली की है। तो अगर आपको भी अपनी कार के लिए ऐसी स्मार्ट की चाहिए तो जरूर ये वाली की आप चेकआउट कर सकते हो और मुझे तो काफी अच्छी लगी, मैं जरूर इसे रिकमेंड करूंगा। प्राइस के मामले चौदह पंद्रह हजार रुपए की ये की है और अगर आप पूछो मुझसे तो मुझे तो ये वैल्यू फॉर मनी लगी, बिकॉज ऐसे फीचर्स यूजली बहुत ही महंगी गाड़ी में आते हैं। तो अगर आप भी मेरी तरह एक कार एंथुसियास्ट हो जिसको फीचर्स चाहिए नहीं नहीं अपनी गाड़ी में लेकिन कार बदलना नहीं चाहते, तो ये वाली जो की है आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। तो गाइज ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक का बटन जरूर दबा देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा देना। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.